तो दोस्तो आज जिस कोर्स के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है Bachelor of Computer Application, BCA Computer Application में एक Popular Undergraduate Degree Program है इसे छात्रों को Computer विज्ञान में एक मजबूत आधार प्रदान करने और उन्हें Information Technology के क्षेत्र में करियर के लिए तयार करने के लिए डिजाइन किया गया है नमस्का दोस्तों स्रागत करता हूँ आप सभी का अपने इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है University India, मेरा नाम है विरिंदे वर्मा जैसा आप सभी जानते हैं हम देश विदेश की Universities, Colleges, उनके Courses को Explore and Review करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं Here are some key aspects of the BCA course Duration BCA आम तौर पर तीन साल का Undergraduate Program है Eligibility BCA के लिए Common Eligibility Criteria दस प्लस डो या समकक्ष है जिसमें गनित एक विशय के रूप में शामिल है Curriculum BCA पाठ्यक्रम में Computer Application, Software Development, Programming Languages, Database Management, Computer Network, Web Development और बहुत से संबंधित कई विशय शामिल है कार्यक्रम में वास्तविक दुनिया का अनुभव प्रदान करने के लिए व्यावाहारिक परियोजनाओं और इंटर्नशिप के साथ सैदान्तिक और व्यावाहारिक दोनों पहलू शामिल हो सकते हैं मुख्य सब्जेक्ट्स, Vain Programming Languages, C++, C, Java, Python, Aadhi, Database, Management Systems, DBMS, SQL, Oracle, MySQL, Aadhi, Web Development, HTML, CSS, JavaScript, PHP, Aadhi, OAN Printing System, Windows, Linux, Unix, Aadhi, Computer Network, Networking और संचार की मूल बातें, Software Engineering, Software विकास के सिध्धान्त और अभ्यास, Data Structures और Algorithm, Malik Data संरचनाओं और Algorithm को समझना दोस्तों कर यह वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो अभी वीडियो को लाइक करें ताकि हमें और मोटिवेशन मिल सकें, हमें प्रोसान मिलता है और अच्छे-ची वीडियो आपके लेकर आने के लिए और आप पहली बार आए हमारे चैनल पर अभी चैनल को सबस्काइब करें ताकि इसी तरह की एजुकेशनल वीडियो आप तक पोछ सकें सबसे पहले कई BCA प्रोग्राम्स में व्यावहारिक अनुभव प्रदान करने और चात्रों को वास्तविक दुनिया के परिद्रिश्यों में अपने ज्ञान को लागू करने की अनुमती देने के लिए परियोजनाएं और इंटर्नशिप शामिल है कैरियर ऑपरचुनिटीज BCA graduates can pursue careers in software development, web development, database administration, system analysis, network administration और IT उद्ध्योग में विभिन अन्यभूमिकाओं में करियर बना सकते हैं कुछ लोग आगे विशेशजयता के लिए उच्च शिक्षा, MCA या Specialized Master's Programs का चयन भी कर सकते हैं Further Education BCA पूरा करने के बाद छात्र Advanced Studies के लिए Computer Application में Master, MCA कर सकते हैं Entrance Exams कुछ युनिवर्सिटीज या इंस्टिटूट्स अपने BCA कार्यक्रमों में प्रवेश के लिए Entrance Exams आयोजित कर सकते हैं BCA प्रोग्राम में Enroll करने से पहले, करिक्यूलम की पेशकश करने वाले विश्व विद्यालय या कॉलेज के विशिष्ट पाठ्ठिक्रम और प्रवेश आवश्यक्ताओं की जाँच करना आवश्यक है इसके अधिरिक्त पुद्योग के रुजानों पर अपडेट रहना और इंटर्नशिप के माध्यम से व्यावहारिक अनुभव प्राप्त करना प्रतिसपर्धी IT नौकरी बाजार में BCA सनातकों की संभावनाओं को बढ़ा सकता है Salary Potential IT में करियर अकसर competitive salaries के साथ आते हैं BCA graduates विशेश रूप से मजबूत कौशल और अनुभव वाले उद्योग में अच्छा वेतन प्राप्त कर सकते हैं Global Demand विश्वस्तर पर प्राद्योगी की पर बढ़ती निर्भरता के साथ कुशल IT पेशेवरों की उच्च मांग है कोई भी documents verify करवाना चाते हैं verification के काफी सारे process होते हैं पर जैसा मैं हमेशा अपनी वीडियो के मात्यम से बोलता हूँ कि RTI एक बहुत अच्छा option होता है government process के थुर आपकी documents verify हो जाते हैं फिर भी आप चाहें तो सिधा university से verify करवा सकते हैं universities अपनी website पर detail डालके रखती हैं या फिर RTI लगवाएं इसमें हम आपकी मदद कर सकते हैं और अगर कोई भी document किसी भी university से आपने लिए हैं आप further documents आप निकालना चाते हैं migration degree, LOR, transcript कुछ भी निकालना चाते हैं और आप university से बहुत दूर हैं आप helping hand चाते हैं तो हो सकता है इसमें भी हम आपकी कोई मदद कर सकें कोई भी documents जो आपकी university में भी pending हैं और दोस्तों कोई भी आप मदद चाते हैं west process में या फिर degree को verify करवाने के लिए आप हम से भी contact कर सकते हैं contribution to innovation BCA graduates के पास तकनीकी नवाचार में योगदान करने का अफसर है वे नए software विक्सित करने, मौजूदा सिस्टम में सुधार करने और तकनीकी प्रगती को आगे बढ़ाने में शामिल हो सकते हैं यह ध्यान रखना महत्वपून है कि वास्तविक लाभ, व्यक्तिगत प्रयास, विशेश अग्यता और विभिन्न संस्थानों द्वारा पेश किये गए विशिष्ट कार्यक्रमों के आधार पर भिन्न हो सकते हैं छातरों के लिए यह सलाह दी जाती है कि वे एक प्रतिष्ठित संस्थान चुने और BCA कोर्स के लाभों को अधिक्तम करने के लिए इंटर्नशिप, परियोजनाओं और कौशल निर्मान गती विधियों में सक्रिय रूप से सनलग्न हो यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि BCA कार्यक्रम का विशिष्ठ विवरण, विश्व विद्यालयों और देशों के बीच भिन्न हो सकता है इसलिए उस विशेश संस्थान के करिकुलम की जाँच करना उचित है, जहां आप पाठ्यक्रम को आगे बढ़ाने की योजना बना रहे हैं इसके अतिरिक्त उद्योग के रुजानों पर अध्यतन रहना और इंटर्नशिप या व्यक्तिगत पर योजनाओं के माध्यम से व्यावहारिक कौशल प्राप्त करना BCA सनातकों के कैरियर की संभावनाओं को और बढ़ा सकता है तो दोस्तो यही थी आज की वीडियो उमीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की educational वीडियो के लिए झाल झाल झाल